नमस्कार दोस्तों, wealth sky के न्यू इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और जैसा कि आज निफ्टी जो क्लोज हुआ है वो हुआ है यहाँ पे 10,960 पे। अब देखेंगे यहाँ पे कि ऑप्शन चेन में क्या चेंज हुए हैं, क्या निफ्टी 11,000 के ऊपर निकलने की तैयारी कर रहा है या अभी भी रेजिस्टेंस लेगा। तो इसी चीज़ को समझेंगे और चलते हैं जल्दी से ऑप्शन डाटा पर। तो फाइनली दोस्तों मैं आ गया हूँ एनएसई की वेबसाइट पे, जहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे ऑप्शन डाटा पे और देखेंगे कि क्या 11,000 का जो एक रेजिस्टेंस था वो अब क्या टूटने के लिए तैयार हो रहा है या नहीं हो रहा। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं यहाँ पे जो क्लोजिंग आई है वो आप देख सकते हैं यहाँ पे 10,961 पे आई है, जो कि 10,960 का, यानी ये 10,960 का एक लेवल बहुत इंपॉर्टेंट लेवल था जहाँ पे कि ये क्लोजिंग आई है। अब हम समझते हैं कि यहाँ पे अब क्या हो रहा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि सबसे पहले मैं 10,900 से ही स्टार्ट करता हूँ। तो 10,900 पे की जो पुट है वहाँ पे आप देख सकते हैं कि आज ही के दिन 6,35,000 का ओपन इंटरेस्ट ऐड हुआ है और टोटल शेयर यहाँ पे जो हो गया है, टोटल ओपन इंटरेस्ट कितना हो गया है, 32 लाख का। तो 32,26,000 का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे 10,900 पे बन गया है। वहीं अगर मैं बात करूँ 10,900 की कॉल की, तो कॉल पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सिर्फ 25,40,000 का ओपन इंटरेस्ट रह गया है और यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग आई है, करीब 2,65,000 का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे घटा है। तो ये चीज़ यहाँ पे दिखा रहा है कि 10,900 अब सपोर्ट बनता जा रहा है धीरे धीरे, क्योंकि जितना हम 10,900 के ऊपर ट्रेड करेंगे उतने ज़्यादा चांसेस हैं हम ऊपर जा सकेंगे। वहीं अगर मैं 11,000 के लेवल की बात करूँ तो आप देख सकते हैं कि 11,000 पे क्या हो रहा है कि आज ही के दिन यहाँ पे 5,46,000 का ओपन इंटरेस्ट ऐड हुआ है। टोटल ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे कितना हो गया है, 15.5 लाख का। तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि यहाँ पे जो पुट राइटर हैं वो कॉन्फिडेंस से 11,000 की पुट राइट कर रहे हैं। बट एक चीज़ यहाँ पे अभी भी है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं 11,000 की कॉल में क्या हुआ है कि 3,35,000 का ओपन इंटरेस्ट घटा है, यानी शॉर्ट कवर हुए हैं, क्योंकि यहाँ पे अभी भी 32 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। तो ये चीज़ यहाँ पे है कि 11,000 इतनी जल्दी ऊपर एक बार शायद ना निकले, तो ये चीज़ है। हाँ, लेकिन कोई अगर गैप अप ओपनिंग होती है तो वहाँ पे अगर सस्टेन कर जाता है तो आप 11,000 निकल सकता है। अगर यहाँ पे और इम्पोर्टेंट चीज़ देखी जाए तो वो ये देखने के लिए है कि आप देख सकते हैं 11,300 पे टोटल ओपन इंटरेस्ट आप देख सकते हैं करीब करीब 28 लाख का हो गया है। वहीं अगर 11,200 की बात करूँ तो 11,200 पे भी 28 लाख का है। यानी अगर 11,000 निकलता है तो आपको क्लियरली 200 पॉइंट की निफ्टी में जगह मिल जाएगी और 11,200 तक निफ्टी जा पाएगा। बट देखना पड़ेगा कि यहाँ पे ये चीज़ निकल पाएगा या नहीं निकल पाएगा। बट आप ये नीचे के लिए आप समझ लीजिए कि 10,900, 10,850 ये आपके लिए बहुत अच्छा सपोर्ट है। यहाँ पे आपको एक बार बाय करके ही काम करना चाहिए, क्योंकि निफ्टी में क्या है कि निफ्टी को एक मैनेज किया जा रहा है हैवीली, जो हैवी वेट स्टॉक हैं जैसे कि Reliance, HDFC, Kotak Mahindra bank, HUL, ये इन कंपनियों से निफ्टी को बैलेंस किया जा रहा है क्योंकि ब्रॉडर इंडेक्स में कोई बाइंग नहीं थी। ब्रॉडर इंडेक्स ऑलमोस्ट आज भी 100 पॉइंट गिर के ही बंद हुआ है, बट निफ्टी हरे निशान में बंद हुआ और काफ़ी अच्छा हुआ है, 54 पॉइंट चढ़ के यहाँ पे बंद हुआ। तो एक चीज़ समझ लीजिए कि आप अगर इंडेक्स में लॉन्ग है तो सिर्फ इंडेक्स ही ऊपर जा रहा है, ब्रॉडर इंडेक्स ऊपर नहीं जा रहा है। तो आपको इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखना है कि आपको कोई मिड कैप स्टॉक में बाइंग करके होल्ड नहीं करना है उसको, क्योंकि वो आपको ज़्यादा बड़ा प्रॉफिट नहीं देगा, क्योंकि ब्रॉडर इंडेक्स में सेलिंग है बट निफ्टी को मैनेज कर रहे हैं। यहाँ पे निफ्टी में मैनिपुलेशन होके ये ऊपर की साइड निफ्टी को टिका के रखा है, जिसमें कि सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन रिलायंस का ही है, क्योंकि लास्ट ट्रेडिंग सेशन में चार परसेंट, आज के ट्रेडिंग सेशन में चार परसेंट। तो हो सकता है ये जब तक बजट नहीं आ रहा तब तक यहाँ पे मार्केट को थोड़ा सा और टिका के रखें, फिर शायद बजट के बाद ही कोई बड़ा एक्शन होगा। तो ये चीज़ यहाँ पे क्लियरली दिख रही है। इसी हिसाब से यहाँ पे डाटा भी बन रहा है कि यहाँ पे जो हो रहा है वो यही हो रहा है कि ग्यारह हज़ार और दस हज़ार नौ सौ के बीच की रेंज जो है वहीं पे यहाँ पे ट्रेडर खेल रहे हैं। अब हो सकता है यहाँ पे कि आपको हो सकता है ऊपर की साइड ब्रेकआउट मिल जाए, तो ऊपर अगर ग्यारह हज़ार के ऊपर सस्टेन करेगा तो आपको ग्यारह दो सौ के लेवल भी आपको दिखाई दे सकते हैं। बट ये मान के चलिए कि ग्यारह हज़ार के ऊपर इतनी जल्दी निफ्टी को सस्टेन करने के लिए कोई ऐसा बड़ा रीज़न नहीं है जिसमें हो सके। बट देखेंगे कि आगे आने वाले तीन से चार ट्रेडिंग सेशन में कैसा होता है। तो आई होप दोस्तों ये डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।